तो देखिए, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं ऐसी रेसिपी जो आपके खाने में चार चाँद लगा देगी और सब आपसे पूछेंगे कि आपने कैसे बनाया है। आपने अगर एक बार ये सब्ज़ी बना ली ना तो सब आपसे बार बार इसी की डिमांड करेंगे। होटल से भी बहुत टेस्टी सब्ज़ी आप अपने घर पर बनाइए और सबको हेल्थी खाना खिलाइए। तो फ्रेंड्स, आ गया ना मुँह में पानी। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। ये गोभी के कोफ्ते की सब्ज़ी इतनी टेस्टी बनती है और बिल्कुल सॉफ्ट बनकर ये तैयार होती है। आप इसको बार बार बनाएंगे। तो चलिए आइए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ ली है फूल गोभी, इसको हमने अच्छे से वॉश कर लिया है और अब हम इसको कद्दूकस करेंगे। ना ही ज़्यादा मोटा रखेंगे और ना ही ज़्यादा पतला, इसको हम कद्दूकस कर लेंगे। दो गोभी को मैंने यहाँ पर कद्दूकस किया है इस तरीके से। तो चलिए हमने गोभी को रेडी कर लिया है और अब हम इसका एक्स्ट्रा वाटर निकाल लेंगे। बिल्कुल हल्के हाथों से इसका गोला बना लेंगे और फिर हम इसको निचोड़ लेंगे। तो इसी तरीके से हम अपनी सारी गोभी को रेडी कर लेंगे। तो देखिए कितना सारा वाटर इसमें से निकल गया है और हमारी गोभी बिल्कुल अच्छे से सूखी हो गई है। अब हम इसको मैश कर लेंगे। ये पानी हम यूज़ करेंगे ग्रेवी बनाने के टाइम में। चलिए अब अपनी गोभी में ऐड करेंगे हम बेसन। एक चम्मच हल्दी पाउडर हम इसमें ऐड करेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला हमने इसमें ऐड किया है। और अब इसको अच्छे से बाइंड कर लेंगे। और जो हमने इसमें बेसन ऐड किया है ना, उसको हम ज़रूरत पड़ेगी तो हम थोड़ा सा और इसमें ऐड करेंगे जब तक कि ये अच्छे से बाइंड ना हो जाए। अभी ये थोड़ा सा गीला है तो हम इसमें थोड़ा सा बेसन और इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से इसको मैश कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको गोली बनाकर देखेंगे, ये अच्छे से बाइंड होगा तो हम इसमें और बेसन नहीं ऐड करेंगे। तो देखिए हमारा ये बिल्कुल परफेक्ट बन गया है। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसमें थोड़ी सी मिर्च ऐड करेंगे और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब बहुत हल्के हाथों से इसकी बॉल बनाकर हम रेडी कर लेंगे। हमें ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है। आप बॉल का साइज़ अपने अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा कर सकते हैं। तो सारे मिक्सर की इसी तरीके से हम बॉल बनाकर रेडी कर लेंगे।
तो देखिए रेडी है हमारी बॉल। हमने इसको छोटा ही साइज़ रखा है। तो हमने एक तरफ तेल गरम होने रख दिया था, तो अब इसकी अच्छी हीट हो गई है। तो अब हम इसको बॉल को इसमें डाल देंगे। हमें सभी को एक साथ नहीं डालना है, दो बैच में हम इनको फ्राई करेंगे और जब तक कि इनका कलर अच्छा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक हम इनको फ्राई कर लेंगे और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखेंगे। देखिए हमें इनको पलटना बिल्कुल भी नहीं है। इस तरीके से हम तेल को चलाते रहेंगे और ये अपने आप चारों तरफ से सिकते रहेंगे। तो देखिए कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन इनका कलर आ गया है। अब हम इनको निकाल लेंगे। ये देखिए, और इसी तरीके से हम अपने बाकी के भी बॉल्स को रेडी कर लेंगे। तो चलिए रेडी है हमारी सारी बॉल्स। ये अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनी है और बाहर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हैं। तो चलिए ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ हमने ली हैं तीन बड़ी प्याज जिनको हमने रफली चॉप कर लिया है और अब हम इनको ग्राइंड कर लेंगे। सात से आठ कली लहसुन की लेंगे और यहाँ हमने इन सबका पेस्ट बनाकर रेडी कर लिया है। अब इसको हम अलग एक कटोरी में निकाल लेंगे। अब हम लेंगे टमाटर, पाँच से छः टमाटर हमने रफली चॉप कर लिए हैं और अब हम इनको भी ग्राइंड कर लेंगे। इसमें तीन से चार हमने हरी मिर्च भी ऐड कर ली है और इनका पेस्ट बनाकर रेडी कर लिया है। इसको भी हम एक बाउल में निकाल कर रख लेंगे। तो चलिए यहाँ हम लेंगे कुछ खड़े मसाले और अपने तेल में इसको डाल देंगे और अच्छे से इसको भून लेंगे और प्याज डालकर फिर हमने उसको भून लिया है। अब हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे, धनिया पाउडर हमने इसमें ऐड कर दिया है। अच्छे से इन सबको मसालों को भून लेंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर का पेस्ट और डालकर इनको अच्छे से चला देंगे और फिर हम इसको ढककर पकाएंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच देगी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और वापस से हम इसको ढक ढककर पका लेंगे। तब तक हमें इसको ढककर पकाना है जब तक कि मसाला हमारा ऑयल ना छोड़ दे। बीच बीच में हम इसको चेक करते रहेंगे और चमचे से इसको चलाते रहेंगे। तो देखिए हमारी ग्रेवी में कलर आने लगा है। अभी हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक कि ये ऑयल ना छोड़ दे। मसाले को भुनते हुए चार से पाँच मिनट हो गई हैं और अब इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है। ये देखिए चार से पाँच मिनट बाद ही हमारे मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है और ये बहुत अच्छे से पककर रेडी हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधी चम्मच हींग पाउडर और दो चम्मच पाव भाजी मसाला ऐड कर लेंगे और अच्छे से इसको फिर चला देंगे। थोड़ा सा पानी हम इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से इसमें उबाला जाएगा तो हम इसमें और पानी ऐड कर लेंगे।
तो सभी मसाले बहुत अच्छी तरीके से पक्का रेडी हो गए हैं। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो हम यहाँ पर तीन गिलास पानी इसमें ऐड कर देंगे और फिर पानी को ढककर पकाएंगे। जब इसमें उबाला जाएगा तो फिर जो हमने बॉल्स रेडी की हैं ना, वो हम इसमें डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनकर हमारी ये रेडी होती है। आप किसी भी ओकेज़न पे इसको बनाइए, ये सभी को बहुत पसंद आएगी। और लास्ट में ग्रेवी के अकॉर्डिंग ही हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग अपना नमक ऐड कर लेंगे और अच्छे से फिर इसको चला देंगे और ढककर इसको तीन से चार मिनट के लिए छोड़ देंगे। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। ये देखिए हमारी टेस्टी सब्जी बनकर रेडी है। आप इसको रोटी के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए, मेहमानों को तो ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। और आपके घर में जो बच्चे हैं वो भी इसकी बार-बार आपसे डिमांड करेंगे क्योंकि ये बनती ही इतनी अच्छी है। ये सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो आपको रेसिपी कैसी लगी लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट कर कर ज़रूर बताइए। Thank you for watching.